हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम पंकज, आप देख रहे हैं Pankaj Edutech. दोस्तों यहाँ पर UP triple S C PET का एग्ज़ाम जितने लोगों ने दिया है दोस्तों, आप लोग बहुत दिनों से, काफ़ी दिनों से भर्ती का इंतज़ार आप लोग कर रहे हैं कि लेखपाल की भर्ती अब आएगी, अब आएगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर सरकार जो है बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही है, विभाग भी बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहा है और अभी तक दोस्तों यहाँ पर कुछ भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। कहने को दोस्तों कहते हैं कि यहाँ पर नियमावली में परिवर्तन हो रहा है, कोई बदलाव हो रहा है और कुछ प्रक्रिया है ट्रिपल सी को लेकर के और कुछ अंदरूनी कुछ कार्य चल रहा है जिसमें देरी हो रही है। लेकिन दोस्तों इसमें क्या इतना भी क्या देरी होना है, यहाँ पर नियमावली का संशोधन तो एक हफ्ते के अंदर तो हो ही जाता है। इसके बाद साइन करा करके बस इसको पास करना होता है। ये प्रक्रिया जल्दी भी हो सकती है, लेकिन यहाँ पर सरकार बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही है, सब कुछ ढीला ढाला हो रहा है। अभी देख रहे हैं आप यहाँ पर आज दोस्तों यहाँ पर आठ तारीख हो चुका है, आठ दिसंबर, और यहाँ पर बीस या पच्चीस के बाद यहाँ पर जो है सिर्फ डेट है, उसके बाद आचार संहिता लग जाएगा। इसके बाद दोस्तों भर्ती झोले में चली गई है, गई भैंस पानी में, फिर भर्ती वर्ती नहीं आनी है। आप लोग जो है यहाँ पर ट्वीट के माध्यम से ही कुछ कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर कुछ न्यूज़ है, हम देखते हैं, आपको दिख, देख सकते हैं ऑफिशियल। यहाँ पर उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती से संबंधित ये जो है ऑफिशियल पेज है आ, हिंदुस्तान का। दोस्तों यहाँ पर दिखा है कि UP triple S C लेखपाल भर्ती नियमावली संशोधन होते ही शुरू हो जाएगी। यूपी में लेखपाल भर्ती के सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर भर्ती। दोस्तों यहाँ पर लिखा है उत्तर प्रदेश में राजस्व विभाग परिषद के सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर भर्ती होने वाली फंसती हुई नजर आ रही है। लेखपाल की भर्ती के लिए कंप्यूटर की जानकारी अनिवार्य कर दी गई है। इसके लिए लेखपाल भर्ती नियमावली प्रावधान किया जाना है, लेकिन इसमें भर्ती अब तक न हो पाने की वजह से भर्ती प्रक्रिया लटकी हुई लग रही है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपी ट्रिपल एस सी इस संबंध में राजस्व परिषद को कई बार सूचित कर चुका है। संशोधित प्रस्ताव मांगा। राजस्व परिषद ने उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को इन पदों पर भर्ती के लिए प्रस्ताव भेजा था। इसमें पात्रता में प्रमुख पात्रता में कंप्यूटर की जानकारी के लिए ट्रिपल सी की अनिवार्यता संबंधी अर्हता का जिक्र नहीं किया गया था। अच्छा अच्छा अच्छा, तो ये बात है। आयोग ने राजस्व परिषद से इसको लेकर स्थिति स्पष्ट करते हुए संशोधित प्रस्ताव मांगा, लेकिन अभी तक उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती नियमावली में संशोधन नहीं हो पाया है। राजस्व परिषद से लेकर शासन के बीच प्रस्ताव घूम रहा है। मतलब यही वही बात कि जो है बस प्रक्रिया चल रही है। अब यही यही कह कर जो है छात्रों को, अभ्यर्थियों से जो है जितने बच्चे तैयारी करते हैं उनके साथ गुमराह किया जा रहा है। कैबिनेट से नियमावली संशोधन संबंधी प्रस्ताव पास होने के बाद ही भर्ती प्रक्रिया शुरू हो पाएगी, ये कहा गया है। तो कैबिनेट से कब पास होगा भाई, अगले साल या फिर पाँच साल बाद?
आचार संहिता में फंस सकता है मामला। यूपी में विधानसभा चुनाव नज़दीक है। इस महीने में इस महीने के बाद कभी भी आचार संहिता लागू हो सकती है। यूपी ट्रिपल एस सी आयोग ने मुताबिक वह चाहता है कि राजस्व परिषद से राजस्व परिषद से संशोधित प्रस्ताव मिल जाए जिसमें भर्ती संबंधी विज्ञापन निकाला जाए। विज्ञापन निकालने का आचार संहिता का कोई असर नहीं पड़ेगा और भर्ती प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। मगर आचार संहिता लागू होने के बाद नई भर्ती को लेकर विज्ञापन निकालने में विधिक अड़चन आएगी। राजस्व परिषद के अध्यक्ष मुकुल सिंघल कहते हैं कि लेखपाल भर्ती के मामले में शासन के निर्देशों का पालन होगा। शासन जो भी निर्देश देगा उसके आधार पर भर्ती प्रक्रिया पूरी की जाएगी। तो कुल मिलाकर के बस लॉलीपॉप है, कुछ भी नहीं है यहाँ पर। बाकी दोस्तों यहाँ पर आप क्या आप सकते हैं, बस भर्ती जो भी है सब पड़ी है सरकार के थैले में, कैसे निकलेगी। ट्वीट कर सकते हैं आप लोग, ट्वीट ही एक ऑप्शन है, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है यहाँ पर भी। सब लोग यूनिटी बना करके ट्वीट करो फिर जाके कोई बेनिफिट है, अदरवाइज़ यहाँ पर कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है। दोस्तों बताते हैं अगले वीडियो में, जब भी कोई अपडेट आएगी बताएंगे जरूर आपको हम।